आपको लिए Auto Talks की एक और नहीं वीडियो में दोस्तों आप सभी लोगों फिर से स्वागत है मेरा नाम है मांशू और आज की वीडियो में दोस्तों कमपेर्जन करेंगे हम जो है दो सब 4 मीटर कॉंपैक्ट SUV सेग्मेंट की कारें जो की आपको 100 प्राइस पे अंडर 10 लाग के बजट में आसानी से मिल जाती है एक है हुंडे की वेन्यू पैट्रोल में E-Variant सबसे बेस और दूसरी है मारती की ब्रैजा LXI सबसे बेस पैट्रोल में दोनों को compare करेंगे अगर आपका बकेट लिस में अंडर 10 लाग के बजट में दोनों गारिया हैं confusion है आपके बीच में तो दोनों का बीच में आपको आसानी होगी आज की वीडियो को देखके और बाकी एक बार दोनों को select कर रखा है आपने तो side by side showroom में जाईए फिजिकली गारियों को देखिए दोनों को बाकी आप चला की भी देखना तो आपको जो है एक confirm जो है idea हो जाएगा बाकी वीडियो से तो और भी आपको जो है तो प्राइज में एकशो दोनों का चली करेंगा तो प्राइजमे एकर निगलके का कि एक बार मेंक 15जा रूबर में होड़ी उन्हाइज से प्राइज्वहां एंत निगलके एक जारओ में जाएगा और यही डिफरेंस आपका अंड प्राइस पर जाएगा वेन्यू सबसे यहां पर ओन रोड जाएगी वही आट लाग सतर यासी जार रुबेगी और नौ लाग 20-30 जार रुबेगा आपका ब्रहज़ा का LXI का सबसे बेस यहां पर ओन रोड में जाएगा तो यह रहती है प्राइस की बाद अब आपको थोड़ा बहुत किलियर हो चुका होगा कि प्राइस में कितना एक्शुल में डिफरेंस है 45-55-60,000 का एक्शुल रुम से लेके अन रोड आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा अब बात करें हाँ यहांपर एक बार कलर क्योंकि कलर में भी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन होता है बहुत लोगी पसंद ना पसंद रहती है तो वेन्यू का बता थो बलेक अगर कलर के आप जदा ही जहांद है तो वेन्यू मिल जाएगी आपको black कलर में लेकिन ब्रैजा नहीं मिलने वाली ब्रैजा में ब्लैक कलर आता ही नहीं है आपे तो यह थोड़ी कलर की बात है थी बाकी रैड हो गया सिल्वर ग्रे या फिर जो है जो है जो भी होते हैं और ब्लू कलर दोनों में आपको मिल जाएंगे अब बात करते हैं हाँ पर इंजन की इंजन की टेक्निकल स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं क्योंकि एंजन में डिफरेंस है अच्छा कासा डिफरेंस है बाकी जो है अब ब्रैजा में 1.5 लिटर के इंजन आता है 4 सिरिंडर वाला के 15C सिरीज जो की 102 ब्रैजपी की पावर 137 लिटर मीटर टॉर्क के संग प्रेड्यूस करेगा तो ब्रैजा में वेन्यू के कंपरजन में ज्यादा पावर है ज्यादा टॉर्क है 20BHP ज्यादा पावर है 23NM का टॉर्क ज्यादा आपको मिलने वाला है तो थोड़ी आपको पावरफुल लग सकती है ब्रैजा एक बार जरूर चला के देखें ये पूरा किलियर आप ट्रैक्टिकली चला के देखेंगे गारी तब ही हो पाएगा क्योंकि अलग अलग ड्रैविंग स्टाइल भीएजित रहते हैं हर एक लोगों के लेकिन ब्रैजा में ऐसा नहीं है कि पावर ज्यादा टॉर्क ज्यादा है तो आपको माईलेज कम मिलना है ट्रैक्निकल स्पेसिफिकशन आपको पता लग गिया होगा दोनों में कौन कौन से क्या-क्या पावर टॉर्क के जो क्या-क्या माईलेज की इंजन आ रहे हैं अब बात करते ही हां पूरे डामेंशन डेजाइन फीचर्स की तो सबसे पहले और डामेंशन की बात करूं length दोनों की same to same रहती है wheelbase दोनों का same to same रहेगा और grand finance भी around 190 से 95 के approach दोनों का रहता ही है 198 mm का breza का है 190 से 95 mm का यहाँ पर venue का रहता है लेकिन height की बात करें तो height में अच्छा कासा difference यहाँ पर breza में है 1685 यहाँ पर देख रहे हैं 1685 mm जो height रहती है breza की रहती है और 1670 mm की आपको height venue की देखने को मिलेगी तो headroom काफी अच्छा आपको यहाँ पर breza में देखने को मिलेगा 6 से 7 cm जादा आपको height में बड़ी आपको यहाँ पर breza मिलने वाली है width की बात करूं 1770 mm जो है width venue की रहती है 1790 mm जो है width यहाँ पर breza की रहेगी तो मातर 2 cm का difference यहाँ पर width में जो की जादा नहीं है compare to height के height में जादा lead breza कर जाती है तो यह थी dimension की बातें कुछ पता लगी होंगे आपको बाकी lens same to same है wheelbase same to same है एक बार boot space भी दिखा दूँ आपको boot space देख लिए side by side 350 liter का venue में है थोड़ा जादा है इसमें और 328 liter का आपको breza में मिल ला है तो इतना major difference नहीं है मातर होई आपका जो है कह सकते हैं आपका इतना major difference आपके boot space में नहीं दिया गया है तो इस तरीके से यह कुछ dimension की बाते थी अब बात करते हैं friend look की तो friend look देखी एक बार अब यहाँ थोड़ा subjective चीज रहेंगी कि किसी को venue बसंद आएगी किसी को breza बसंद आएगी तो आप मेरे को बताएं comment section में आपको friend का look कौन सा जो है गाड़ी का अच्छा लग रहा है मेरे को तो यहाँ पे venue का काफी अच्छा लगा क्योंकि यह जो grill है काफी चमचवाती भी बहुत अच्छी लग रही है attract भी कर दी है थोड़ी chrome यह dark cream short जो है chrome वाला आपको इसमें shade मिलना है तो friend की जो है profile venue की काफी अच्छी लगने वाली यहाँ पर आपको दोनों में ही halogen headlamps दिए जाते हैं लेकिन w zip प्रोजेक्टर में halogen मिलेंगे इसमें आपको venue में reflector based मिलेindi उपर यहाँ पर indicator यहाँ पर venue में दिए गई हैं लेकिन w zip light के side में आपको indicators मिल जाते हैं venue में top में भी आपको जो है फोग लैंस नहीं मिलती है लेकिन ब्रैजा में ऑप्शन मिल जाता है फोग लैंस लगाने का तो प्लेस्मेंट कुछ ऐसी जगे करिए वेन्यू के हैड्लम्स की जिसमें की इतनी ज्यादा ज़रुत ना पड़े फोग लैंस की तो फ्रेंट प्रोफाइल देख सक अब साइट प्रोफाइल की ओर आते हैं तो साइट प्रोफाइल देखेंगे थोड़ा जो वाइड वाइड चौड़ी-चौड़ी क्लैडिंग से वह आपको ब्रैजा में ज्यादा देखने को मिलेंगी वेन्यू में थोड़ी जह है क्या सकते हैं पतली-पतली सी रहती है ज लेकिन ब्रैजा का रहता है 21560R16 का तो प्रोफाइल थोड़ा आपको बड़ा वह ब्रैजार का मिलने वाला है बाकी फ्रेंट में डिस्क ब्रेकस रियर में ड्र Madrid को मिल जाती है एसा रहता है साईट प्रोफाइल देख सकते हैं आप दोनों का हाइट में थोड़ी जैसा की ब्रैजा बड़ी है तो वो लगेगी आपको सामने से देखने में ब्रैजा भी बड़ी रियर प्रोफाल की हो राते हैं तो रियर में आप जो है अगर आप देखते हैं तो वेन्यू की लाइटे ना वैसे तो वैसे गनेक्टेट टाइब रहती हैं आपे जलते हुए लेकिन बेस वेडिन में कनेक्टेट जो है एक डेमी टाइब का लेकिन ये हैं आपकी हैलोजन में ही लेकिन ब्रैजा में आपको रियर टेल लैम स्टॉप लैम पूरी एलिडी में दी जाती है जो की बहुत शांदार से लगती है बाकी आप पे डिबेंड करता है कि रियर प्रोफाइल की लाइटेंग कौन सी आपको पसंदारी है ब्रैजा की या फिर जो है वेन्यू की मेरको थोड़ी ब्रैजा की अच्छे लगी रियर में लाइटें बाकी उपर आपको जो है आपको इन पर एक तरीके से शार्क्विन एन्टीन आप ब्रैजा में दिया जाता है वेन्यू में नहीं है बाकी पीछे σपॉयलर इंटीघ्रेडेड आपको ब्रैजा में है वेन्यू में नहीं़ी मिलेगा और यहां पर डिफओगर दोनों में नहीं मिलते हैं, वाइपर दोनों में नहीं मिलेंगे, आपको reverse parking sensor दोनों में रहते हैं, और rear का profile side by side आप देखी रहे हैं, camera दोनों में आता ही नहीं, base varied में, तो exterior की यहाँ पर पूरी आपने हाँ पर देख ली, designing और साधे साथ क्या क्या features किस में आपको extra मिल ले है ORBMS body color ब्रैजा में दिया गया, जो की venue में नहीं है, fender पर indicator venue में है, जो की ब्रैजा में ORBMS पर दिया गया, shark fin antenna मिल रहे है ब्रैजा में, और tire profile ज्यादे मिल जारी हैं ब्रैजा में, अब चलते हैं interior section की और, दोनों का side by side interior देख रहे हैं, dual tone color में venue का interior लेकिन venue का बाद अगर ब्रैजा की बात करें interior की, तो single tone में ही पूरा black color का interior ब्रैजा में बेस मोडल सा ही मिलता है, बाकी अगर मैं बात करूँ यहाँ पार फीचर की जरा तो power window, 4 power window मिलती है, ब्रैजा में आपको, venue में front की power window मिलेंगी, और वार्विम जो रहते हैं, fold और edges manually करने पड़ेंगे, ल assist मिल जाता है, और idle start stop मिल जाएगा, लेकिन यह venue में नहीं मिलता है, venue में आपको यहाँ से adjust कर सकते है, headlight की beam, वो भी आपको ब्रैजा में दी जाती है, बाकी interior आप देखने है, dashboard की quality, interior की fit and finish, वो थोड़ा मेरे को ना personally, venue की अच्छी लगी, और dual tone color में interior मेरे को ज्यादा अ venue में थोड़ा certain finish steering पर आ जाती है, थोड़ा premiumness यहाँ पर लगती है, interior में, बाकी meter console आप यह देख रहे हैं, semi-digital type का दो है, दोनों में मिलता है, लेकिन controls MID में, जो digital MID बीच में, वो steering पर venue पर दे दी गई है, लेकिन आपको ब्रैजा में, यहाँ पर meter पर ही, जो हैं आपर controls मिलते हैं, बाकी center console आप यह देख रहे हैं, touch screen दोनों में नहीं मिलती है, after market लगवानी पड़ेगी, AC आपको जो है, manual AC मिलते हैं, बाकी charging socket यहाँ पर 12 volt का तो दोनों में दिया जाता है, लेकिन venue में आपको type C भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा, proper इस तरीके से, तो ऐसा क आपको यहाँ पर कह सकते हैं, venue में थोड़ी, इंटीजर में आपको premium सी आपको feel आएगी, और यहाँ पर चाबियां आगर मैं दिखाऊ ना, आपको center remote locking venue में नहीं मिलती है, manual center locking मिलेगी, लेकिन ब्रेजा में आपको दो चाबियां ऐसे मिल जाती है, center remote locking के साथ में, तो इं चाबियां आपको center remote locking के साथ में मिल रहे हैं, तो यह features integer में थोड़े venue में के, comparison में ब्रेजा में जादा रहते हैं, लेकिन price भी थोड़ी जादा है, ब्रेजा की, 45,000 से लेके वही 55,000 के approach, बाकी rear section में और चलते हैं, तो rear में अगर आप आते हैं, तो rear profile दोनों की ऐसी रहती रियर में सीटों में आपको integrated address यहाँ पे, दोनों में यहाँ पर venue में मिलते हैं, वाकी यहाँ पे flat पूरा ब्रेजा में दिया गया है, पीछे की भी आपको ऐसी power window ब्रेजा में मिल जाएंगी, लेकिन venue में नहीं मिलती है power window, center console में आपको आपको रियर AC वेंट प्रॉपर जो है, ब्रेजा में दिया जाता है, जो की venue में नहीं दिया गया है, तो venue में आपको rear में AC वेंट नहीं मिलेगा, तो ब्रेजा में यह चीज आपको मिल जाती है, तो अब साइद सारा कुछ clear हो चुका होगा, features आपने थोड़े बहुत integer के, exterior के जाने, तो जैसा की price venue की जो ह जाता है, mileage जाता है, साधी साथ features भी थोड़े extra दिये है, तो अगर आपका, जो है, अब main budget पर ही पूरा जो है, कैसकते न, depend करता है, कई लोगों को venue जाता पस आने वाली है, अगर वो exterior से देखेंगे, interior से देखेंगे, अगर यह features जो मैंने extra बताएं ना, ब्रेजा में जैस जा रहे हैं, और साधी साथ शार्क विन एंटीना, आपको थोड़ी ज्यादा height के साथ में ब्रेजा मिल लिए, अगर इन features से थोड़ा compromise कर सकते हैं, तो venue भी आपके लिए एक अच्छा option रहेगा, थोड़ी premium सी लगती है venue, अगर ब्रेजा से वैसे compare करते हैं, और बाकी safety में ESP और Hill Assist यह थोड़ा ज्यादा मिल रहा है आपको ब्रेजा में, और ब्रेजा को safety rating में काफी अच्छी मिली है, 4 star safety rating, तो यह चीज अगर आप गलेट करते हैं, तो ब्रेजा की और ना जाके venue की और जा सकते हैं, लेकिन कुछ price का जो है इतना ज्यादा कुछ आपको difference इतने भी बहुत रहती है, तो इंतजार तो आपको थोड़ा बहुत खिनना पड़ेगा, यहाँ पर दोनों में, तो यही थी दोस्तो आज की वीडियो, लेकिन मेरे साब से ब्रेजा लेना एक काफी अच्छा option यहाँ पर रह सकता है आपके लिए, क्योंकि रिफाइनमेंट अच् अच्छा मिलना है, थोड़े फीचर ज्यादा मिल जाना है, थोड़े सी प्राइस ज्यादा देके, तो यही थी दोस्तो आज की वीडियो, तो मिलते हैं एक और ऐसी नहीं वीडियो के साथ में